हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए दो इतने बढ़िया बजट स्मार्टफोन्स लेकर आया हूँ रेडमी और पोको की तरफ से। रेडमी का 12 5G और दूसरा ये Poco M6 Pro Poco की तरफ से। दोस्तों ये दोनों स्मार्टफोन्स अभी हाल ही में लॉन्च हुए और दोनों ही बहुत ही ज़्यादा कमाल के हैं। Redmi 12 5G भी आपको एक बजट स्मार्टफोन मिल जाता है 5G के साथ, और पोको भी आपको एक बजट स्मार्टफोन मिलता है और इसका प्राइस तो और भी ज़्यादा कम है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको दिखाऊंगा इन दोनों के अंदर आपको क्या-क्या features मिलते हैं, आपको कौन सा खरीदना चाहिए। Redmi 12 5G और Poco M6 Pro दोस्तों मिलते हैं बारह हज़ार और ग्यारह हज़ार के, मतलब बारह हज़ार में Redmi मिल जाएगा, ग्यारह हज़ार में पोको। तो वीडियो को जानने के लिए दोस्तों एंड तक जरूर देखिएगा, आपके लिए बढ़िया स्मार्टफोन कौन सा, एक हज़ार का फ़र्क है दोनों में। चलिए जल्दी से जो है मैं आपको बॉक्स के कंटेंट्स दिखाता हूँ। बारह हज़ार में रेडमी के साथ क्या क्या मिलता है। तो सबसे पहले फ़ोन के बाद एक मिनी बॉक्स मिल जाता है, जिसमें जो एक पीछे की तरफ एक सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ है कुछ इस तरीके से। इसके बाद जो है दोस्तों आपको अंदर की तरफ रखे हुए मिल जाते हैं इसके कुछ यूज़र मैनुअल पैकेट के अंदर, तो इसको भी निकाल के मैं आपको दिखा देता हूँ। कवर भी दिया गया है बॉक्स में, ये कैसा उसको भी देख लेते हैं। तो यूज़र मैनुअल तो दोस्तों कुछ इस तरीके से मिलते हैं, उनको अभी हम जो है अभी पढ़ेंगे। इसके बाद जो है दोस्तों आपको जो है कवर मिलता है ट्रांसपेरेंट मैट फिनिश में, क्वालिटी बहुत बढ़िया है इस कवर की, सिंपल टाइप का नहीं है, मतलब वही तीस चालीस रुपये वाला वैसा कवर नहीं मिलता, काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। इसके बाद जो है दोस्तों आपको ये टाइप सी केबल दी गई है, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको बहुत ही कमाल की मिलती है। लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये रेडमी के साथ साढ़े बाईस वाट का चार्जर, तो चार्जर आपको फास्ट मिल जाता है साढ़े बाईस वाट का, ये चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। चार्जर जो आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है बिल्ड क्वालिटी में भी, और प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो स्पीड भी आपको ठीक ठाक मिल जाती है। अब चलिए देखते हैं, अगर आप एक हज़ार जो है अपने बचा लेते हैं, Poco M6 Pro खरीदते हैं तो ग्यारह हज़ार में इसके साथ क्या क्या मिलता है, दोनों के अंदर फ़र्क कितना है। तो इसको भी अनबॉक्स करते हैं, उसी तरीके से पैकिंग मिलती है, बस कलर का जो है फ़र्क है, येलो कलर में बॉक्स मिलता है इसका अंदर से भी सब जगह से। तो इसकी भी पैकिंग वैसी ही उसी तरीके से एक सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ है मिनी बॉक्स के अंदर। इसके बाद जो है दोस्तों अंदर की तरफ इसके कुछ यूज़र मैनुअल मिल जाते हैं इस तरीके से रखे हुए। एक दिया गया है दोस्तों इसके साथ भी ट्रांसपेरेंट कवर मैट फिनिश में, तो क्वालिटी इसके कवर की भी काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों इसके साथ मिल जाती है एक टाइप सी केबल, बिल्कुल सेम क्वालिटी में सेम कलर में, तो दोनों के साथ बिल्कुल एक जैसी केबल दी गई है, बिल्कुल भी केबल के अंदर फ़र्क नहीं मिलता। और चार्जर के अंदर भी बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है, इसके साथ भी साढ़े बाईस वाट का चार्जर है। तो चार्जर आपको दोनों के साथ ही बिल्कुल सेम दिया गया है, इस चीज़ के अंदर जो आपको दोनों में बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं मिलता। बाकी इस चीज़ में देखा जाए तो वैसा पोको ही बढ़िया है, क्योंकि एक हज़ार पैसे बच भी रहे हैं। और दोस्तों बॉक्स के कंटेंट्स आपको Redmi 12 की तरह मिल जाते हैं 5G वाले के साथ। हालांकि दोस्तों ये भी एक 5G smartphone ही है Poco M6 Pro भी। चलिए बात करते हैं डिज़ाइन के बारे में, मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन कैसा मिलता है। तो दोनों के अंदर आपको ग्लास डिज़ाइन दिया गया है बहुत ही ज़्यादा कमाल का। दोनों के अंदर आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन मिल जाती है, तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है दोनों के अंदर आपको बहुत ही बढ़िया दी गई है। बाकी ग्रीन टाइप का कलर आप देख सकते हैं दोस्तों पोको का कैसा लग रहा है M6 Pro का, और मल्टीपल कलर्स के इफेक्ट के साथ दोस्तों आपको मिल जाता है Redmi 12 5G। बाकी कैमरे का मॉड्यूल जो है दोनों के अंदर एक जैसा तो है, लेकिन पोको में ये फ़र्क है, पूरा जो है पट्टी टाइप की खिंची हुई है ब्लैक कलर में, तो कुछ इस तरीके से थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है इससे। बाकी डिज़ाइन की जो क्वालिटी है दोनों के अंदर आपको एक जैसी दी गई है। लाइट की जो रिफ्लेक्शन है दोनों पे बैक पैनल पर आपको बहुत ही कमाल की देखने को मिलती है, बस थोड़ा सा कलर का फ़र्क है दोस्तों। और कैमरे के पास से जो आपको ये पोको की ब्रांडिंग मिलती है पोको के अंदर बड़ी बड़ी, मैं आपको दिखा देता हूँ करीब से कुछ इस तरीके से, तो थोड़ा सा ये डिफरेंट हो जाता है इस वजह से।
आपको फिर भी दोस्तों इन दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे मुझे अगर आप मेरी चॉइस पूछें इन दोनों में कौन सा मुझे ज़्यादा अच्छा लगा, ग्रीन कलर वैसे पोको का भी बढ़िया है, लेकिन दोस्तों ये जो रेडमी का डिज़ाइन है थोड़ा सिंपल सोबर टाइप का है, तो इस वजह से मुझे ये ज़्यादा पसंद आ गया। तो मुझे तो रेडमी का डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया लगा। कैमरे के पास से जो ब्लैक टाइप की पट्टी आपको पोको में मिलती है, थोड़ी सी मुझे ज़्यादा जो है ऑड टाइप की लग रही है, ज़्यादा मुझे सिंपल टाइप का जो है ज़्यादा बढ़िया यही लगा। Redmi 12 5G आपको कौन सा पसंद आया कमेंट ज़रूर करिएगा। दोनों को मैंने ऑन कर दिया एक साथ, देखते हैं दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो दोनों के अंदर आपको किसमें ज़्यादा कमाल की मिलती है, कलर्स वगैरह किसमें ज़्यादा अच्छे हैं। हालांकि दोनों ही के अंदर आपको ऑन पेपर तो डिस्प्ले बिल्कुल सेम दी गई है, I P S full H D plus, तो इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। बाकी क्वालिटी में रियलिटी में आपको कौन सा बढ़िया मिलता है उसको चेक कर लेते हैं। यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको इस तरीके से दिया गया है, आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। तो चलाने में तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया और एक जैसे ही मिलते हैं, यूआई भी आपको एक जैसा ही मिल जाता है कुछ इस तरीके से। बाकी डिस्प्ले के अंदर आपको जो है दोनों के अंदर ब्राइटनेस में कितना फ़र्क मिलता है, कौन सा बढ़िया है, दोनों की ब्राइटनेस जो है मैं बिल्कुल फुल कर देता हूँ यहाँ पे, ताकि इससे और क्लियर अंदाज़ा हो जाए कौन सा फ़ोन जो है डिस्प्ले की क्वालिटी में ज़्यादा अच्छा है। दोनों ही के अंदर आपको डिस्प्ले में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। तो स्मूथनेस भी आपको दोनों के अंदर काफ़ी कमाल की और एक जैसी मिलती है। डिस्प्ले की क्वालिटी मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो दोस्तों डिज़ाइन भी जो है वो भी दोनों के अंदर एक जैसा ही मिलता है, पंच होल कैमरे वाला, एजिस बेजल्स भी बराबर ही हैं। लेकिन एक चीज़ पर अगर आप गौर करेंगे ना तो डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है, कलर्स वगैरह हैं, वो थोड़ा आपको और पंची मिल जाते हैं पोको के अंदर। इसके अंदर आपको ब्राइटनेस और अच्छी मिलती है रेडमी की डिस्प्ले से, तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं तो दोस्तों फ़र्क आपको मिलता ही है। पोको के M6 Pro में डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बेटर है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों में आपको यहाँ पे सिम की ट्रे दी गई है। दोनों स्मार्टफोन्स 5G है, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। नीचे की तरफ आपको चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक मिल जाता है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ दोस्तों आपको हेडफोन जैक मिल जाता है और आईआर ब्लास्टर भी दिया गया है। टीवी, एसी वगैरह दोनों से चला सकते हैं आप। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको चार जी बी रैम मिलती है, फोर जी बी रैम है, लेकिन Redmi 12 में आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिलती है, पोको के अंदर चौंसठ जी बी स्टोरेज है, तो आपको इसका फ़र्क मिल जाता है। पोको के अंदर आपको sixty four G B storage दी गई है, रेडमी में ज़्यादा है दोस्तों, तो एक हज़ार बेनिफिट जो है आपको एक हज़ार पे, पे करने के बाद जो इसमें बेनिफिट ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, स्टोरेज का फ़र्क है। दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का जो है थर्टीन वर्जन दिया गया है, तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर जो एक जैसी मिल जाती है। चलिए दोनों को मैं जो है एक साथ रीस्टार्ट करता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ जल्दी से इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया मिलती है। हालांकि दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो प्रोसेसर दिया गया है वो सेम ही मिल जाता है, स्नैपड्रैगन फोर जेन टू। तो अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको दस बारह हज़ार के हिसाब से परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए फ़ोन के अंदर, तो ये दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको काफ़ी कमाल के और एक जैसे मिल जाते हैं। लेकिन फिर भी दोस्तों जो है थोड़ा सा थोड़ा सा जो है मतलब रेगुलर यूज़ के अंदर जो आपको परफॉर्मेंस में फ़र्क मिल जाएगा। इन दोनों फ़ोन्स में आपको हल्का सा और ज़्यादा फास्ट मिल जाता है दोनों में से एक फ़ोन, उसको मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैंने दोनों को एक साथ रीस्टार्ट कर दिया।
बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो दोनों के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप जो है दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। इस चीज़ को लेकर दोनों ही स्मार्टफोन्स काफ़ी ज़्यादा कमाल के हैं और एक जैसे हैं। इसके अलावा दोस्तों चार्जर भी सेम मिल जाता है। रीस्टार्ट टेस्ट में Redmi 12 5G winner रहा और कुछ एप्लीकेशंस भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। डायलर मैंने जैसे ही ओपन किया दोनों में साथ में ओपन हो गया। मैसेजेस ओपन कर लेते हैं, ये हल्का सा पोको में वो पहले ओपन हुए। गूगल क्रोम ओपन कर लेते हैं तो दोस्तों ये जो है थोड़ा सा रेडमी में पहले ओपन हुआ। तो वैसे ओवरऑल जो आपको स्पीड मिलती है ना वो दोनों के अंदर ही काफ़ी कमाल की मिल जाती है। इस चीज़ को लेकर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। कहीं पे हल्का सा फास्ट आपको रेडमी मिल जाता है, कहीं पे पोको। बाकी दोस्तों दोनों के अंदर आपको मेन कैमरा 50 एमपी का मिलता है। परफॉर्मेंस में आपको दोनों की दिखा देता हूँ दोस्तों। कलर्स वगैरह जो है दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया है, लेकिन पोको की जो डिस्प्ले की क्वालिटी है ना वो ज़्यादा बेटर है। तो फोटोज़ देखने का जो एक्सपीरियंस है इसमें ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से आपको पैटर्न देखने को मिलता है। इन दोनों में कैमरा बढ़िया दिया गया है, लेकिन पोको की डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है तो इसमें ज़्यादा बढ़िया कैमरा आपको फील होता है, क्योंकि डिस्प्ले के कलर्स वगैरह, फोटोज़ के कलर्स वगैरह जो ज़्यादा अच्छे से देखने को मिलते हैं। तो कैमरा मुझे इसका पर्सनली ज़्यादा बेटर लगा, क्योंकि ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है इसमें ही ज़्यादा बेटर है। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोस्तों दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको Redmi 12 5G खरीदना चाहिए या Poco M6 Pro खरीदना चाहिए एक हज़ार और सस्ता। तो वैसे दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो features मिलते हैं लगभग एक जैसे मिल जाते हैं। दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको 5G मिलते हैं। चार्जर, केबल, ये सारी चीज़ें बॉक्स के जो कंटेंट्स है सेम दिए गए हैं। इसी के साथ दोस्तों डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो दोनों के अंदर एक जैसी दी गई है। बैटरी दोनों के अंदर आपको एक जैसी मिल जाती है। प्रोसेसर दोनों के अंदर आपको सेम मिल जाता है। परफॉर्मेंस में दोनों काफ़ी बढ़िया हैं। लेकिन दोस्तों इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो फ़र्क मिलता है वो है स्टोरेज को लेकर। देखिए अगर आपका बजट जो है ज़्यादा है, बारह हज़ार तक आप बढ़ सकते हैं, ग्यारह हज़ार से बारह हज़ार आप जा सकते हैं। तो दोस्तों बारह हज़ार में आप जो है Redmi 12 5G खरीद सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर आपको स्टोरेज ज़्यादा मिल जाएगी, एक सौ अट्ठाईस जी बी, तो ये खूब इसमें ज़्यादा बढ़िया है। बाकी दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया चाहिए और कैमरे का एक्सपीरियंस आपको बढ़िया चाहिए तो आप पोको खरीद सकते हैं, एक हज़ार पैसे बच भी जाएंगे, डिस्प्ले की क्वालिटी थोड़ी और अच्छी मिल जाएगी और कैमरे की परफॉर्मेंस भी थोड़ी बेटर मिल जाएगी। तो इस वजह से ये कैमरे में डिस्प्ले की क्वालिटी में बेटर है। तो दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको लगभग सेम खूबियाँ मिलती हैं, दोनों एक जैसे ही स्मार्टफोन है। लेकिन Redmi 12 जो है दोस्तों 5G वाला ये जो मिलता है आपको, ये बारह हज़ार में स्टोरेज की वजह से आपको एक हज़ार प्राइस महंगा तो है, लेकिन स्टोरेज ज़्यादा मिलती है इसमें। और दूसरी तरफ दोस्तों पोको के अंदर आपको एक हज़ार रुपये का बेनिफिट हो जाता है, सस्ता मिल जाता है और डिस्प्ले की क्वालिटी, इसी के साथ दोस्तों कैमरे का एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा मिलता है इसमें। तो आप बताइएगा आप जो है ज़्यादा स्टोरेज की वजह से Redmi 12 खरीदेंगे एक हज़ार ज़्यादा खर्च करके, या फिर दोस्तों एक हज़ार अपने बचा के ज़्यादा बढ़िया डिस्प्ले और कैमरे की वजह से पोको खरीदेंगे। कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइएगा आपको दोनों में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, कमेंट करके ज़रूर ही बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर ज़रूर करिएगा इसको अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।